आज हम आपको एक कहानी सुनाएंगे, अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा।
एक बार की बात है, एक जंगल में बहुत सारे पशु पक्षी रहते थे। उसमें से एक कौए ने बहुत सारे मोरपंख इकट्ठे किए और उन्हें अपने तन पर लगा लिए। उसे अपना नया रूप बहुत अच्छा लगा और उसने निश्चय किया कि अब ये कौन के साथ नहीं, बल्कि साथ रहेगा। इसके बाद वह अपने पुराने साथियों का तिरस्कार करके वहां से चला गया और मोरों के झुंड में मिलने की कोशिश करने लगा। हालांकि मोरों ने तुरंत पहचान लिया कि उनके बीच में एक कौवा आ गया है। उन्होंने अपनी चोंचों से नोच नोच कर कौए के तन पर लगे मोरपंख नोच डाले और उसका मखौल उड़ाने लगे। अपमानित और दुखी कौवा भारी मन से अपने घर वापस लौट आया। सारे साथी कौए सिर हिलाते उसके पास आ पहुंचे और कहने लगे, तुम बहुत ही नीच जीव हो। अगर तुम अपने ही पंखों से संतुष्ट रहते तो तुम्हें दूसरों से इस तरह का अपमान नहीं सहना पड़ता और न ही तुम्हारे अपने लोगों के बीच तुमसे घृणा की जाती।
इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि हमारे पास जो कुछ है हमें उसी में खुश रहना चाहिए, दूसरों को देख करके उसके जैसा बनने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। रोजाना ऐसे ही कहानी सुनने के लिए प्लीज़ लाइक कीजिए। अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।